हेलो नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे अपने चैनल में। ये है करवा चौथ का व्लॉग। तो फर्स्ट नवंबर के दिन का है ये। तो मैं रेडी हो चुकी हूँ, बट जब तक ये वीडियो आएगा तो I think एक दो दिन लेट हो जाएगा, बट कोई बात नहीं, क्योंकि मुझे आप लोगों के साथ शेयर करना था मेरा करवा चौथ का व्लॉग। तो सबसे पहले तो मैंने एक दिन पहले मेहंदी लगवाई थी और दोनों हाथों में मेहंदी लगी हुई थी। तो मेरे हस्बैंड ने ही मुझे रात को खाना खिलाया था। मेरा तो मन भी नहीं था, बट वो कह रहे थे नहीं एक फुल्का तो खा ही लो। और फिर देखिए ये करवा चौथ के दिन का ही है। तो हम लोग ना रात को पूजा करते हैं, कुछ लोग दिन में भी पूजा कर लेते हैं, बट हमारे यहाँ पे ना रात को मतलब चाँद निकलने के एक घंटे पहले ही पूजा करी जाती है। तो ये सासू माँ है मेरी, तो यही सब तैयारी करती हैं, मैं इनकी हेल्प करती हूँ। और ये देखिए करवा के अंदर पहले तो ना हम लोग ये सीख होती है जो साथ वो लगाई जाती है, साथ में आयपन होता है, तो चावल के आटे में हल्दी मिला करके उससे करवे के ऊपर लगाया जाता है। और करवे के अंदर हम लोग ना पूड़ी रखते हैं और लड्डू रखते हैं। तो चावल के लड्डू बनाते हैं, कुछ लोग आटे के भी लड्डू बनाते हैं, बट हम लोग चावल के लड्डू रखते हैं। और जो माता जी हैं, चौथ माता जी हैं, शिव जी पार्वती जी हैं, गणपति जी हैं और गौरा जी हैं, तो उन्हें कुमकुम सिंदूर चंदन वगैरह लगाया जाता है। उसके बाद में अक्षत भी चढ़ाया जाता है। और जो करवा है ना उसके ऊपर एक दीपक रख के पहले तो गेहूं रखते हैं और फिर हम लोग दिया जलाते हैं। तो आप ये देख ही सकते हैं। और श्रृंगार का जो भी सामान आपको रखना है अपनी इच्छा अनुसार वो आप रख सकते हैं, माता जी को चढ़ा सकते हैं। तो बस देखिए चांद निकलने के थोड़ी देर पहले मैं यहाँ पे जो चौथ माता की जो कथा होती है वो पढ़ रही थी, तो आप देख सकते हैं। और बहुत ना अच्छा आ, मतलब फ़ील होता है और मन करता है खूब तैयार हो। लेकिन है ना हमारे यहाँ पे करवा चौथ वाले दिन बहुत बहुत सारी है ना वैरायटी बनती है खाने पीने में बहुत सारी। तो आगे वीडियो में आप देखेंगे कि कितना कुछ बनता है, तो वो बनाते बनाते ना भूख ही मर जाती है। तो बस चांद निकलने ही वाला था और हम लोग यहाँ पे थोड़ी थोड़ी हंसी मजाक भी कर रहे थे और कथा कर लेते हैं। उसके बाद में ना आरती हो जाती है, सब कुछ हो जाता है। फिर हम लोग सुहाग लेते हैं माता जी से, गौरा जी से। तो बस वही प्रक्रिया भी चल रही है। और बीच बीच में ना पापा जी, मेरे हस्बैंड और बच्चे जा जा के देख रहे थे कि चांद निकला कि नहीं निकला, क्योंकि हमारे यहाँ पे ना आठ पचास को चांद निकलने का टाइम था, बट बहुत ही लेट आया था चांद। और आप देख सकते हैं किस तरीके से हम लोग पूजा करते हैं। आप लोग अपने यहाँ पे किस विधि विधान से करते हैं मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा।
तो बस अब चाँद निकलने वाला ही था और हमारी पूजा भी लगभग हो ही चुकी है। आप देख सकते हैं मैं सुहाग ले रही हूँ इस टाइम पे। और पीछे से आप देख रहे हैं ये मेरे दोनों बच्चे हैं आदि देव, तो ये बार बार देख कर आते कि मम्मा चाँद निकला है कि नहीं निकला है, हम बताएंगे आपको। बहुत ही विधि विधान से पूजा की जाती है चौथ माता की। और अपने पति की लंबी आयु के लिए हम सभी महिलाएं ये व्रत उपवास रखती हैं। और अब आप देख सकते हैं ना पूरी पूजा वगैरह सब हो गई है, बट चांद अभी निकला ही नहीं है। तो मेरी सासू माँ <laughs> बार बार बोल रही है अरे क्यों इतना देर हो गया, इसे फ़ोन करो उसे फ़ोन करो, यहाँ पे निकला है वहाँ पे निकला है। और फाइनली चांद ने दर्शन दे ही दिए। तो हम लोग है ना अपने घर के बाहर आकर के चंदा मामा को अर्घ देते हैं, because हमारे घर के पास में फ़्लैट बना हुआ है। तो चांद जब तक हमें मतलब दिखे तब तक तो बहुत देर हो जाती है। तो हम लोग है ना यहाँ रोड पे सामने आकर के फिर यहाँ पे आकर ही अर्घ देते हैं। और ये देखिए जो मैंने शुरुआत में आपको बताया था, ये जो सात सींक होती है इन्हें एक एक करके जल डाल करके गिराया जाता है। और हाथ में ना चांदी की अंगूठी ली जाती है या कुछ भी चांदी का बिछिया सिक्का कुछ भी आप ले सकते हैं। और फिर उसके बाद में ये जल थोड़ा सा ग्रहण किया जाता है। तो इस तरीके से ये मेरा एक छोटा सा करवा चौथ का व्लॉग था जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। और आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और ये मैं चारों दिशाओं में फ़रे फेंक रही हूँ, ये चावल के आटे के फ़रे होते हैं, इन्हें चारों दिशाओं में फेंका जाता है। और अब आप देख सकते हैं पूरी पूजा पाठ हो गई है। उसके बाद में खाने की तैयारी, खाना तो लगभग सब बन ही गया था, बट इन्हें फिर से गर्म करो और फिर खाओ। बहुत सारी चीज़ें बनती है खाने में। तो हमारे यहाँ पे दही बड़े तो बनते ही हैं, कढ़ी चावल और ये है बकौसा। जो भी यूपी वाले हैं वो सब तो जानते ही होंगे बकौसा क्या होता है। और सासू माँ ने फटाफट चेंज कर लिया और ये दही बड़े सर्व कर रही हैं प्लेट में। बोल रही थी मेरा वीडियो मत बनाओ। <laughs> और ये मेरा छोटा बेटा और ये हस्बैंड और बड़ा बेटा। और इसी दिन मेरे ससुर जी का बर्थडे भी होता है, तो वो भी हम लोगों ने सेलिब्रेट कर लिया। अब आप देख सकते हैं ये मेरी थाली लग चुकी है। तो यहाँ पे कढ़ी चावल और दो तरीके की सब्जी, पूड़ी और भकौसा और ये बर्थडे वाला केक जो है, और ये फाइनली दही बड़ा। तो मैं यहाँ पे खा रही हूँ, मुझे बहुत बहुत टेस्टी लगा था दही बड़ा। ये जो कुछ भी मैंने आपको दिखाया इतना मुझसे खाया नहीं गया था, मैंने बहुत ही थोड़ा सा खाया था, बट आप लोगों को दिखाने के लिए मैंने थाली सजा ली थी और थोड़ा सा केक ज़रूर खाया था और दही बड़ा बस खाया। तो फाइनली ये पूरा व्लॉग कंप्लीट हो गया। अगर आपको पसंद आया हो तो please subscribe my channel. Bye bye.